हेलो स्टूडेंट्स, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं class 7 का चैप्टर soil, जो हमने प्रीवियस क्लास में स्टार्ट किया था, उसका पार्ट सेकंड। प्रीवियस क्लास में हमने फॉर्मेशन ऑफ soil पढ़ा था। soil फॉर्मेशन के, अ, में वाटर और प्लांट्स का क्या रोल होता है ये पढ़ा था, वेदरिंग पढ़ी थी और हमने soil प्रोफाइल और टाइप्स ऑफ soil पढ़े थे। आज हम soil की प्रॉपर्टीज़ पढ़ेंगे, soil एंड क्रॉप्स के बारे में पढ़ेंगे और soil इरोजन एंड प्रिवेंशन के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट टॉपिक है हमारे पास properties of soil. Three important characteristic properties of soil are percolation rate of water, moisture, absorption of water. मिट्टी की केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है? फर्स्ट हम पढ़ेंगे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में। इसमें बल्क डेंसिटी, बल्क डेंसिटी का मतलब है कि इनके मिट्टी के बीच में जो स्पेस होते हैं, पोर्स होते हैं, उनकी कैपेसिटी क्या होती है, मतलब जब वो वाटर को अब्जॉर्ब करते हैं तो उनकी capacity. Availability of soil pore space and therefore influence soil hydrology and plant roots grown. फिर है soil स्ट्रक्चर, soil टेक्सचर कि उसकी स्ट्रक्चर किस तरह की होती है, साइज़ क्या होता है और soil कलर, ये कौन-कौन से कलर में पाई जाती है, जैसे रेड, येलो, ब्लैक, ग्रे। इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ में है soil ऑफ पीएच, मतलब उनका पीएच लेवल क्या होता है, ये एसिडिक नेचर की होती है या बेसिक नेचर की होती है। soil सैलिनेटरी क्या होता है, उसमें सॉल्ट की मात्रा कितनी होती है और कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी क्या होती है, वो soil कितने न्यूट्रिएंट्स को किस टाइप से अब्जॉर्ब कर रही है, ये क्या होता है cation exchange capacity, absorption of contaminants and plants nutrients apply. Next है percolation rate. Percolation rate of water in soil. The term percolation describes the rate at which water or any liquid passes down through any materials. Percolation का मतलब होता है रिसाव। कोई मिट्टी पानी को कितना अब्जॉर्ब कर रही है, अपने अंदर से कितना उसको, अ, ज़मीन में जाने दे रही है, वो होता है percolation. Percolation property of any material is linked to its porosity. Different soils have different porosity. Therefore, water percolation differently through different soils. अलग-अलग soil की percolation rate अलग-अलग होती है।
ये जो डायग्राम दे रखा है इसमें देखो सैंडी soil, लोमी soil और क्ले soil में डिफरेंस बता रखा है कि इनकी वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी किस तरह होती है। सैंडी soil जो है उसकी वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी मतलब वाटर को होल्ड रखने की कैपेसिटी बहुत कम होती है, जबकि क्ले soil की वाटर रिटेनिंग कैपेसिटी सबसे ज़्यादा होती है और लोमी soil इन दोनों के बीच की कैपेसिटी को कंटेन करती है। वाटर रिटेनिंग का मतलब है कि कोई मिट्टी वाटर को कितना होल्ड करके रख रही है, उसको रिसने नहीं दे रही, मतलब उसका परकोलेशन नहीं होने दे रही है। इसी तरह अलग-अलग soil की परकोलेशन रेट अलग-अलग होती है। नेक्स्ट है मॉइस्चर इन soil. मॉइस्चर का मतलब होता है नमी। Soil contains water in the form of moisture. जो मिट्टी है वो पानी को मॉइस्चर के फॉर्म में कंटेन करके रखती है। मतलब आप जब मिट्टी को छूते हो तो आपको लगता है उसमें थोड़ा सा नमी है, थोड़ा सा वाटर है, तो उसको ही बोलते हैं moisture. Moisture content of a soil depends upon its type and source. Moisture कितना कंटेन करेगी कोई मिट्टी वो उसके टाइप और सोर्स पर डिपेंड करता है। The presence of moisture, the moisture present in 100 gram of a soil is called moisture content. 100 gram soil में कितना मॉइस्चर है ये मॉइस्चर कंटेंट कहलाता है, और a percentage of moisture in the soil, या फिर आप इसको मॉइस्चर का परसेंटेज बोल सकते हो soil में। नेक्स्ट टॉपिक है absorption of water by soil. मिट्टी के द्वारा पानी का कितना अब्जॉर्प्शन होता है। Different soils have different water holding capacities. अलग-अलग soil के पास अलग-अलग कैपेसिटी होती है वाटर को होल्ड रखने की। This means different soils absorb of different amount of water. इसका मतलब है कि अलग-अलग soil में अलग-अलग अमाउंट होता है पानी का। जैसे अगर आप कोई बीकर लो, उसमें अलग-अलग तीन टाइप की आपने मिट्टी डाली, फिर उसमें आप पानी को ऊपर से डालो और फिर ऑब्ज़र्व करो कि कौन से में ज़्यादा टाइम तक पानी रहा और कौन से में कम टाइम पर ही पानी नीचे की तरफ आ गया। इससे आपको पता चलेगा कि उनकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या होती है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारे पास सॉइल्स एंड क्रॉप्स, मिट्टी और फसलें। Soils at every place is not of the same type. आपको पता है कि अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टाइप की मिट्टी पाई जाती है। Formation of soil is by breaking of large stones into smaller particles. और आपको ये भी पता है कि soil कैसे बनती है। जब कोई लार्ज स्टोन बहुत टाइम बाद स्मॉल पार्टिकल्स में चेंज होते हैं तब मिट्टी बनती है। It also gets affected by wind, rainfall, temperature, light and humidity. और इसको कौन-कौन अफेक्ट करता है? हवा, रेनफॉल, टेम्परेचर, लाइट और ह्यूमिडिटी।
These important climate factors affect the soil profile and causes change in the soil structure. और ये जो क्लाइमेट फैक्टर्स हैं जो soil पर इफ़ेक्ट डाल रहे हैं, वे उनकी प्रोफाइल को चेंज कर देते हैं, इसलिए वो अलग-अलग कलर में पाई जाती है। It is because of these climate factors and the type of soil in every area different types of crops are grown. और यही वजह है कि अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मिट्टी पाई जाती है और उन पर अलग-अलग तरह की फसलें उगाई जाती है। Same crops are not grown all over the country. ऐसा नहीं है कि सारी जगह एक जैसी फसलें उगाई जाती है, मिट्टी के हिसाब से वहाँ पर फसलें उगाई जाती है। For example, clay and loamy soils are good for growing cereals like wheat and gram. जैसे क्ले soil और लोमी सॉइल्स किसके लिए अच्छी होती है? चना और गेहूँ के लिए। These soils are capable of retaining water for growing paddy. Soils in rich in clay and organic matter and capacity to retain water. इनमें ऑर्गेनिक मैटर्स होते हैं, क्ले होती है और वाटर को होल्ड करने की अच्छी कैपेसिटी होती है, इसलिए इस टाइप के soil में वीट और ग्राम की खेती होती है। Pulses and other lentils require loamy soils. और जैसे दाल वगैरह है वो लोमी soil में उगती है। Which drain water very easily. Cotton grows very well in sandy loam. जैसे कॉटन की खेती होती है, कपास की खेती होती है, वो ब्लैक soil या सैंडी soil में होती है। Where water is not retained in the soil, जहाँ पे वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत कम होती है। जैसे केसर की खेती है, केसर की खेती पूरे इंडिया में जम्मू कश्मीर में होती है सिर्फ। तो कई ऐसी जगह पे है, है जहाँ पर अलग-अलग तरह की soil पाई जाती है, जैसे ब्लैक soil कॉटन कल्टीवेशन के लिए, लेटेराइट soil कॉफ़ी और टी के कल्टीवेशन के लिए ज़रूरी होती है। वैसे ही अलग-अलग जगह पर अलग-अलग टाइप की मिट्टी पाई जाती है और वहाँ पर अलग-अलग फसलें उगाई जाती हैं। नेक्स्ट है soil an important natural resource. Soil एक इम्पोर्टेंट नेचुरल रिसोर्स होता है। नेचुरल रिसोर्स क्या होते हैं? प्राकृतिक संसाधन जो हमें नेचर से मिले हैं, जैसे soil, वाटर, माउंटेन्स, प्लांट्स, ये सब क्या है? नेचुरल रिसोर्सेज हैं। Soil gives us everything, food, clothing and even shelter. Soil हमें बहुत कुछ देती है, जैसे फूड, क्लोथ्स और शेल्टर। अब आप सोच रहे होंगे कि फूड और क्लोथ्स कैसे? Food as we know is derived from plants. Food हमें प्लांट्स से मिलते हैं और कई मतलब जो ऑर्गेनिज्म है, छोटे छोटे ऑर्गेनिज्म, उनके लिए शेल्टर भी है एक soil. Even the animals food originates from plants. Fibres हमें जैसे कपास है, कोई भी मतलब नेचुरल फाइबर है वो हमें किससे मिल रहा है? प्लांट से मिल रहा है। और प्लांट कहाँ उग रहे हैं? मिट्टी में उग रहे हैं। तो इस तरह soil जो है वो एक नेचुरल रिसोर्स है जो हमारी बहुत सारी, जो हमें बहुत सारी चीज़ें हैं वो उपलब्ध करवाती हैं। Fiber such as cotton, silk, wool can all be traced down to the soil. Medicines, paper, fuel, wood can also be traced to soil. और हमें soil से क्या-क्या मिलता है? मेडिसिन, फ्यूल, वुड, ये सब किससे मिलते हैं? प्लांट से। जैसे पेपर वगैरह हैं, औषधियाँ हैं, ऊन हैं, ये सब हमें प्लांट से मिल रहे हैं। और प्लांट कहाँ उगाए जाते हैं? soil में, मिट्टी में। The minerals present in soil are used in the extraction process of so many metals. These metals have extremely important roles of play in our industry. कुछ ऐसी मेटल्स होती हैं जिनकी में एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस की जाती है soil के थ्रू, जो हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट रोल करती है। जैसे बहुत रेयर केस में जो मेटल्स मिलती है वो। Fossil fuels like coal, petroleum and natural gas are also present because of soil. These fuels are basically formed due to the presence excreted by soil on dead and decaying plants and animals, matter of thousands of years. बहुत सालों तक जो डिकेइंग प्लांट्स और एनिमल्स हैं जो मर जाते हैं वो ऐसे ही मिट्टी में दबे रहते हैं, तब जाकर जो हमारे फ्यूल्स वगैरह हैं, कोयला है, ये सब बनते हैं। इन प्रोसेस में बहुत सारे हज़ारों साल लग जाते हैं। Water we drink is derived from soil. जो हम पानी पीते हैं वो भी हमें soil से, मिट्टी से मिलता है। The water seeps into the subsoil and soil act as an underground water reservoir. और जो हमारी soil है वो एक अंडरग्राउंड वाटर रिजर्वर की तरह काम करती है। ये जो ज़मीन का पानी है उसको होल्ड करके रखती है, बहने से रोकती है। और नेचुरल रिसोर्सेज में क्या-क्या आएंगे? वाटर, जो वाटर और ऑयल जो हमें एनर्जी देते हैं और ड्रिंकिंग वाटर में भी काम आते हैं। और ऑयल एनर्जी फ्यूल में काम आता है। फॉरेस्ट से हमें क्या-क्या मिलता है? Wood, food, recreation, home of wild life, rubber, cotton, ये सब हमें पेड़ों से या फॉरेस्ट से मिलते हैं। जैसे रॉक्स वगैरह, पत्थर वगैरह, वो कंस्ट्रक्शन में काम आते हैं, शेल्टर बनाने में काम आते हैं और soil बनाने में भी काम आते हैं। मिनरल्स है वो ज्वेलरी वगैरह बनाने में, ग्लास बनाने में, कैंस बनाने में काम आते हैं। और soil क्या काम आती है? एग्रीकल्चर में, मतलब फसलें वगैरह उगाने में, प्लांट्स उगाने में। और एनिमल्स क्या काम आते हैं? फूड के लिए भी, वूल के लिए भी और रिक्रिएशन के लिए भी। तो ये सारे क्या है? ये सारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं।
नेक्स्ट टॉपिक है soil इरोजन, मतलब मृदा क्षरण। Top soil is soft and light, it can be carried away easily by wind और washed away by the flowing water. Soil का जो ऊपर वाला लेयर है, जिसको हम टॉप soil कहते हैं, वो बहुत सॉफ्ट होता है और लाइट वेट का होता है। वो आसानी से, जैसे तेज़ हवा चलती है तो वो जो ऊपर की परत है, ऊपर की लेयर है, वो हट जाती है। या फिर जैसे पानी वगैरह आता है, बारिश होती है, तो इससे टॉप soil जो होती है वो बह जाती है। तो इसी को हम नाम देते हैं soil इरोजन का। The process of carrying away the top soil by wind और by the flowing water is called soil erosion. Soil erosion is a natural process. ये एक नेचुरल प्रोसेस होती है। Erosion of soil by water is very severe on the slip slopes of hills and in the areas which have very heavy rainfall. जहाँ पर बहुत ज़्यादा रेनफॉल होते हैं, बारिश वगैरह आती है या स्लोप्स वगैरह बने होते हैं, ढलान में होते हैं, वहाँ पर soil इरोजन वाटर के थ्रू ज़्यादा होता है। और erosion of soil by wind occurs mainly in the dry या डेजर्ट एरिया। और हवा के थ्रू soil इरोजन कहाँ होता है? डेजर्ट एरिया में, रेगिस्तान वगैरह में, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है और बहुत ज़्यादा हवाएं चलती है। इस तरह मिट्टी का खिसकना soil इरोजन या मृदा क्षरण कहलाता है। आपने देखा होगा जब बारिश वगैरह होती है तो मिट्टी अपनी जगह से ढह जाती है, या फिर जैसे चट्टान वगैरह का कुछ पार्ट टूट जाना। ये कब होता है? जब बहुत तेज़ हवा चलती है या फिर बारिश आती है, बहुत ज़्यादा रेनफॉल होता है, तब इस तरह की सिचुएशन आती है जहाँ पर ज़मीन फट जाती है या मिट्टी खिसक जाती है। तो इसी सिचुएशन को, इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं soil इरोजन या मृदा क्षरण। नेक्स्ट टॉपिक है कॉजेज़ ऑफ soil इरोजन। ये soil इरोजन के क्या-क्या कारण हैं? Large scale cutting of trees, deforestation, बहुत ज़्यादा पेड़ काटना। बहुत ज़्यादा पेड़ काटोगे तो क्या होगा, वहाँ की मिट्टी ख़राब हो जाएगी, वहाँ पे प्लांट्स नहीं उगेंगे और डिफॉरेस्टेशन हो जाएगा। या फिर ओवर ग्रेजिंग इन फॉरेस्ट, जंगल वगैरह में, में एनिमल्स वगैरह को चराने ले जाते हैं तो वहाँ की मिट्टी ख़राब हो जाती है। Cleaning the forest to make the land available for farming और फॉर कंस्ट्रक्टिंग बिल्डिंग्स। और जहाँ पर बिल्डिंग्स वगैरह बनी हुई हो वहाँ के एरिया को क्लीन करके रखना चाहिए, क्योंकि वहाँ से गंदगी वगैरह आ जाती है। जो पास में फैक्ट्री वगैरह हो तो वहाँ से भी मिट्टी ख़राब हो जाती है। Leaving the land uncultivated after ploughing and tilling. Deep ploughing and forest fires also leads to soil erosion. जैसे अचानक जंगल में आग लग जाती है या बार-बार एक ही जगह पर फसलें उगाई जाती है, वहाँ भी soil इरोजन होता है।
तो यहाँ से soil इरोजन के मेन पॉइंट क्या होंगे? डिफॉरेस्टेशन, ओवरग्रेजिंग, कंस्ट्रक्शन और माइनिंग एक्टिविटीज़, जैसे फैक्ट्री वगैरह या फिर प्लांट्स वगैरह को कट कर देना अपने बेनिफिट्स के लिए, चट्टानों वगैरह को काटना और कंस्ट्रक्टिंग का काम, डिफॉरेस्टेशन, ओवरग्रेजिंग, ये सब रीज़न है soil इरोजन के। नेक्स्ट है prevention of soil erosion. Soil erosion को बचाने के लिए हम क्या-क्या सावधानियां बरत सकते हैं या फिर क्या-क्या इलाज कर सकते हैं। तो फर्स्ट है by planting more trees and grasses. Roots of trees bind the soil particles together and prevent soil erosion. हमें बहुत सारे प्लांट्स उगाने चाहिए, घास वगैरह उगानी चाहिए, जिससे वो क्या होंगे, आपस में जुड़ जाएंगे। soil एकदम से जो उसके soil के पार्टिकल्स है वो आपस में क्लोज होके रहेंगे, जिससे soil इरोजन नहीं होगा, जल्दी से मिट्टी बहेगी नहीं। सेकंड है grass covers the bare soil and prevent soil erosion. जैसे आपने देखा होगा कि घास वगैरह हम थोड़ी सी जगह पे उगाते हैं तो बहुत ज़्यादा फैल जाती है, तो जब ग्रास पूरे को कवर कर लेगी soil को तो वहाँ पर soil इरोजन बहुत कम हो जाएगा। Farming methods to prevent soil erosion by reducing the speed of flowing water. Farming के अलग-अलग मेथड्स अपनाने चाहिए, जैसे लेयर में बहुत सारे तरीके से खेती होती है, तो उस तरह से नए-नए फार्मूले अपनाने चाहिए जिससे soil इरोजन को या फिर वाटर को बहने से रोक सकें। नेक्स्ट है by constructing dams, check dams and river embankments. The embankment of rocks and stones along the river banks and check dams prevent soil erosion. जैसे डैम्स वगैरह बने होते हैं, वहाँ पर क्या करना चाहिए, पत्थरों से एक एम्बैंकमेंट्स बना देने चाहिए, पत्थरों को इकट्ठा करके लगा देना चाहिए ताकि वो पानी फसलों की तरफ ना बहे, soil इरोजन ना हो। By preventing over grazing. Over grazing by animals result the removal of the green. Over grazing करवाने से क्या होता है, एनिमल्स जो होते हैं वो soil के जो ऊपर वाली ग्रीन लेयर है उसको खा जाते हैं, जिससे वो हट जाती है। तो इसको हमें प्रोटेक्ट करना चाहिए ताकि soil इरोजन ना हो। तो हमें soil को बचाने के लिए क्या-क्या करना चाहिए? Not to cut trees, construct bunds, avoid overgrazing, plants new trees, do terrace farming. Terrace वाली फार्मिंग करनी चाहिए, जिसको सीढ़ीनुमा खेती भी कहते हैं। इससे पानी कम बहता है, soil इरोजन कम होता है। ये कुछ मेथड्स हैं soil इरोजन को रोकने के। फर्स्ट है यहाँ पे स्ट्रिप क्रॉपिंग। स्ट्रिप क्रॉपिंग में क्या होता है, ground water plant such as grasses are planted in strips between fields of crops. The strips of ground soak up rain and slow run off. जैसे फसलें वगैरह उगाते हैं उनके बीच में क्या करना चाहिए, घास की स्ट्रिप बना देनी चाहिए, घास को स्ट्रिप के रूप में उगा देना चाहिए, जिससे soil इरोजन कम हो, पानी कम बहे।
नेक्स्ट है विंड ब्रेकर्स। विंड ब्रेकर्स में क्या करते हैं, बहुत लंबे लंबे जो पेड़ होते हैं उनको उगाया जाता है ताकि तूफ़ान वगैरह आए तो उनसे उनको हेल्प मिल सके, तूफ़ान ज़्यादा फसलों को नुकसान ना पहुंचाए, हवा तेज़ी से ना आए जिससे कि soil इरोजन ना हो, मिट्टी उड़कर दूसरे जगह पर ना जाए। नेक्स्ट है टेरेसिंग। टेरेसिंग में क्या होता है, जैसे सीढ़ियाँ होती है तो उस तरह सीढ़ियों की तरह फसलें उगाई जाती है ताकि ज़्यादा पानी से बहकर मिट्टी जाए ना। Step like terraces are built on slopes. They prevent run off from rushing downhill and carrying away the soil. मिट्टी को जाने से ये रोकती है। फिर है कॉन्टोर क्रॉपिंग। कॉन्टोर क्रॉपिंग में क्या होता है, crops are planted in curving rows. Curve की तरह इनको कर्व रोज में इनको उगाया जाता है। To follow the contour of hills this slow runoff and reduces erosion. ये भी क्या करती है, soil इरोजन को कम करती है। नेक्स्ट है no till planting. Seeds are planted in the ground without first tilling the soil. Dead plants from the previous crop remain on the ground. Their roots hold the soil in place. जैसे बार बार फसलें उगाते हैं तो जो पहले की फसलें हैं उनमें कुछ पा-, पार्टिकल्स या फिर कुछ डिकेइंग प्लांट्स ऐसे होते हैं जो रूट्स में रह जाते हैं, तो उनको जड़ सहित नहीं उखाड़ना चाहिए क्योंकि उससे soil इरोजन होता है, मिट्टी में स्पेस आ जाता है और मिट्टी में स्पेस आएगा तो soil इरोजन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है cover crops. Fields are planted year round even the season when crops don't grow. The plants cover the soil and hold it in place. अगर फसलों का सीज़न नहीं है तो वहाँ पे कुछ ऐसे प्लांट्स लगा दो जो soil को कवर करके रखें, इससे भी soil इरोजन कम होता है। अब कुछ की पॉइंट्स है। क्लाइमेट क्या होता है? The weather condition of a place. कोई भी जगह है उसकी वेदर कंडीशन क्या होती है उसको हम क्लाइमेट कहते हैं, मतलब मौसम। soil क्या होती है? The topmost layer of the earth surface. Earth की सबसे ऊपरी लेयर को हम बोलते हैं soil. वेदरिंग क्या होता है? The breaking down of rocks to the action of natural forces such as wind, water, glaciers. जब बहुत बड़े-बड़े पार्टिकल्स हैं, स्टोन वगैरह हैं, वो टूटते हैं नेचुरल फोर्स के थ्रू, मतलब विंड या वाटर के थ्रू छोटे पार्टिकल्स में, तो उन उस प्रोसेस को बोलते हैं वेदरिंग। ह्यूमस क्या होता है? Decomposed and decayed animals remain of plants and animals that enrich the soil. मिट्टी में जो दबे हुए खाद होते हैं, प्लांट्स होते हैं, जो काफ़ी सड़े गले होते हैं, उनको बोलते हैं ह्यूमस। फिर है सिल्ट। सिल्ट क्या होता है? Particles of soil less than clay particles. Silt particles are found in alluvial soil. ये एलुवियल soil में पाए जाते हैं। soil के ही पार्टिकल्स होते हैं जो क्ले पार्टिकल से छोटे होते हैं।
तो आपका ये soil चैप्टर यहीं फिनिश होता है। आज की क्लास में हमने क्या-क्या पढ़ा वो अच्छे से आप पढ़ना, समझना और इसमें इम्पोर्टेंट बात क्या पढ़ी हमने soil इरोजन के बारे में। हमें soil इरोजन को कम करना चाहिए, जितना हो सके उतने प्लांट्स लगाने चाहिए और फार्मिंग के नए-नए मेथड्स अपनाने चाहिए जिससे soil इरोजन को कम किया जा सके। Thank you, have a nice day.